नमस्ति, कोल फ्यूजल हिंदी के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है तीन साल पहले एक रेडिट थ्रेड था जिसमें AI इमेजरी के बारे में बात हो रही थी एक यूजर ने कहा कि सुचो कुछ सालों में हम सिर्फ कुछ सेंटेंसे से फोटरियलिस्टिक वीडियो बना सकेंगे AI तो क्रेजी है उसको डाउनबोर्ट किया गया और रिप्लाय में हसकर कहा गया कि ऐसा हमारी लाइफ टाइम में नहीं होगा शायद हमारे great grandkids के पास इसी technology हो लेकिन तीन साल बाद ये हो गया एक खुबसूरत drone shoot हुआ जैसा कि आप travel वीडियो में देखते होंगे लेकिन ये real नहीं है कोई drone नहीं है, कोई camera नहीं है आप travel नहीं कर सकते क्योंकि ये video AI ने generate किया है ये एक नया tool है जो open AI ने कुछ घंटे पहले announce किया है जिसका नाम है SORA बस एक short text type करना होता है एक prompt और कुछ minute में ये एक 60 second video clip spit out कर देता है pretty much कुछ भी जो आप imagine कर सकते हो पिछले कुछ दिनों में आप सबने SORA के बारे में सुना होगा ये एक नया tool open AI जो text को photo realistic video में convert करता है ये perfect नहीं है लेकिन जो कुछ हमने पहले देखा उससे काफी बहतर है लेकिन जादातर लोग ये नहीं जानते कि SORA सिर्ष scratch से video create नहीं करता बलकि ये अलग-अलग videos को एक scene में combine कर सकता है still images को animate कर सकता है non AI video को seamlessly modify कर सकता है depending on the user prompt और बहुत कुछ जो हम बाद में discuss करेंगे हम इस video को दो parts में divide करेंगे पहला part ये होगा कि SORA क्या कर सकता है Google ने ये कैसे accidentally possible बनाया और SORA के limitations क्या है दूसरा part होगा society के लिए इसके implications और इससे arise होने वाली problems के कुछ solutions पर इस episode में चलिए सब explore करते हैं आप देख रहे है cold fusion TV तो पहले मैं कुछ examples दिखाऊंगा including कुछ नए जो अभी release हुए है उन लोगों के द्वारा जो इसके पास early access है ध्यान दो कि सारे cutscenes, camera angle और movement AI की creative choices है अगर आप ऐसा कहना जाते हो वीडियो एक मिनिट तक हो सकती है और 1080p resolution में ठीक है तो ये वीडियो बनाता है लेकिन context समझने के लिए जैसा कि मारकस ब्राउनले ने बताया ये एक wild clip है जहां text AI वीडियो एक साल पहले था लेकिन अभी जो state of the art है वो कहीं भी close नहीं है मैंने सेम prompts को runway, ml पर test किया और यहां है result सारा का difference ये है कि वो coherent है पहले के videos AI system का एक characteristic morphing quality होता था जब video progress होता था सारा के साथ वो बहुत कम हो गया या बिलकुल ही गायब हो गया objects stable रहते हैं जब even वो foreground के things से ob secure होते हैं ये एक बहुत जादा robust system है 2019 से research में इसके similar चीज़े देखी है लेकिन जो नया है वो ये है कि दो videos को एक scene में combine करने की ability चलो इसकी एक जलक लेते हैं ये एक साथ different camera angles बना सकता है एक single scene के सिफ एक prompt के साथ ठीक है तो उन्होंने ये कैसे किया जादा time यहां नहीं बताऊंगा लेकिन basically Sora is based of similar tech to open AI DOI 3 Google का involvement कैसे Sora बनाया गया था वो interesting है 2017 में Google ने कुछ invent किया था जिसे transformer architecture कहते हैं और उन्होंने अपनी findings को publish किया आपको exactly ये क्या है वो जानने की जरूरत नहीं है लेकिन transformer basically ऐसा कुछ है जो AI को text generate करने में बहतर बनाता है Open AI ने Google stack पर built करके अपने text model बनाये result था chat ggpt हमने इस पर पहले एक episode किया था लेकिन बाद में Google ने कुछ अजीव notice किया उन्होंने transformer को modify किया सिर्फ text patterns define करने के लिए नहीं लेकिन videos के patterns के लिए भी और ये बहुत अच्छे से काम किया Open AI ने ये देखा और कहा thank you very much और ran with the idea कुछ tinkering के बाद उन्होंने Sora release किया तो Sora को कैसे train किया गया training data के बारे में कोई public info नहीं है लेकिन Open AI ने पिछले साल shuttle stop के साथ partner किया था उनके पास बहुत सारा copyright free data है जिससे उनका AI च्यू कर सकता है और ये एक clue हो सकता है ये सब cool है लेकिन हम अपने आपको आगे बढ़ने से पहले रोकते हैं कुछ limitations क्या है जबकि ये videos अच्छी लगती है cherry picked examples अच्छी लगती है एक है reduced need of stop footage लेकिन of course एक obvious चीज जिसकी तरफ flow gravity करते हैं वो है misinformation और fake news लोग AI का use करके ऐसे events create करते हैं जो कभी नहीं हुए हमने ये already देखा है AI image के साथ लुड साथ लrics के साथ लुड लूए भो करें लुड लोगती है झाल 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 करने के बाद के बाद करने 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 के बाद झाल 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 झाल